दोस्तो पिडबूल अमेरिका में पाले जाने वाला एक पापुलर डॉग ब्रीड है इस डॉग को लोग इतना क्यों पसंद करते हैं यह आप और मैं बखुबी जानते हैं कई लोग तो इस डॉग को सेर से भी कंपेर करते हैं और जब बात हो रही है सेर से लड़ने की तो यह देखते हैं ताकतवा कृतों के सरदार कहे जाने वाला तीबतिन मश्टीफ डॉग और एक सिकारी सब्द को बहतरीन धंग से दरसाने वाले जंगल के राजा सेर के बिच अगर भीडनत हो गई तो क्या होगा सेर जीतेगा या डॉक्स का सरदार कहे जाने वाला तीबतिन अपने टॉपिक की तरफ तो अगर बात करें तीबतिन मश्टीफ डॉग की तो इन डॉक्स को सदियों पहले तीबत में विक्षित किया गया था इन डॉक्स को वहां के किसान अपने पतुओं और घरों की रखवाली और परेदारी के लिए गाट डॉक्स के रूप में इस् परसंद करते हैं और जुंड का सबसे जवान और ताकतवर सेर पूरे जुंड का मुखिया होता है इनका जीवन काल 12-14 साल होता है लेकिन शायद ही कोई सेर 10 साल से ज़्यादा जीता हो क्योंकि मुखिया सेरों को अपने जुंड से लेकर अपने टरिटरी को दूसरे सेरों और जानुखो से प्रोटेक्ट करना होता है जिस मुटभेड में अधिकतर सेर मारे जाते हैं और बात कर एक तिबतियन मस्टीफ डॉप की यह 10 से 12 साल तक जीते है और कई तो ऐसे होते हैं जो 12 साल से ज्यादा भी जी जाते हैं अगर belos वैसं की स्चीहाइण 15 cm होती है और इनका वजन 70-80 kg तक होता है इनका सरीक बहुत ही लचीला और फूर्तीला होता है ये मोटा सा दिखने वाला खुटा इतना फूर्तीला होता है कि अगर दोडने पर आ जाये तो 40-45 km पर आवर की स्पीट पकड़ते समय लगता ये डॉक्स बहुत ही फूर्ती के साथ हरे काम को कर लेते हैं और वहीं बात करें एक शेर के हाइट और वेट की तो इनकी हाइट 120 cm होती है और वजन 180-200 kg के बीच होता है एक शेर तीबतियन मस्टीफ डॉक्स से 3 गुना जादा बड़ा होता है लेकिन फिर भी बात करें एक शेर के बीच लड़ाई की तो इसमें शेर अपने बड़े आकार और वजन की वज़े से जल्दी जीत जाएगा क्योंकि एक शेर शेर होता है और पुता पुता होता है